हेलो दोस्तों, चार Stocks के बारे में बात करेंगे जो demerger के लिए बिल्कुल तैयार है। अब जो demerger एक ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पर वैल्यू अनलॉक भी हो सकती है। आ, कुछ लोग इनको स्पेशल अपॉर्चुनिटीज भी कहते हैं कि भाई दो बिजनेस अलग हो गए हैं, जो बिजनेस अच्छा करेगा वो अगर अलग से demerge हो जा रहा है तो अपॉर्चुनिटी बन सकती है। अलग अलग नाम है, तो चार नामों के बारे में इसके बारे में बात करेंगे। फंडामेंटल्स पर इस वीडियो में मैं नहीं जा रहा हूं, सिर्फ कंपनीज और उनका क्या demerger हो रहा है उसको ही मैं समझाऊँगा। शुरुआत करते हैं aarti industries के साथ। देखिए, aarti industries की जब आप बात कर रहे हैं तो उनका दो बिजनेस है, एक है स्पेशलिटी केमिकल और दूसरा है फार्मा बिजनेस। और जो फार्मा बिजनेस है वो लगभग 18% से ऊपर का वो टर्नओवर लाता है। मतलब मेन जो बिजनेस है उनका स्पेशलिटी केमिकल का जो बिजनेस है। तो जो फार्मा बिजनेस है वो अब अलग हो जाएगा और नई कंपनी होगी aarti फार्मा लैब्स करके। प्रोमोटर का स्टेक दोनों कंपनी में जब demerger होगा, demerger होगा, एक aarti industries होगी और दूसरी aarti फार्मा लैब्स, तो प्रोमोटर का जो स्टेक है वो बराबर ही रहने वाला है। हाँ, ये चीज है कि ये बहुत जल्दी नहीं होने वाला है, थोड़ा समय लेगा, क्योंकि अभी तो एनसीएलटी का जो अप्रूवल है, एनसीएलटी तक चीजें गई नहीं है, तो ये कम से कम सब कुछ बढ़िया चला तो फिर कम से कम 6 से 9 महीने लग सकते हैं, शायद उससे भी ज्यादा लग जाए, बट फ्यूचर में ये आप ध्यान में रख सकते हैं। अब जब हम बात करते हैं तो देखिए, जैसे पिछला फाइनेंशियल ईयर था तो आप देखिए 5023 करोड़ का रेवेन्यू था, तो उसमें से आप देखिए 80% रेवेन्यू स्पेशलिटी केमिकल्स का था। तो अब फार्मा डिवीजन अलग हो जाएगा और वो 872 करोड़ का जैसे उसका रेवेन्यू था। अब फार्मा जो है ज्यादा ग्रो कर रहा है, जैसे स्पेशलिटी केमिकल आप देखिए पिछले 5 साल में 13% से ग्रो हुआ है, वहीं पर फार्मा का जो बिजनेस है वो 13 नहीं 19% से ग्रो हुआ है। तो क्या अपॉर्चुनिटी रहेगी या नहीं, इस पर हमारी नजर रहेगी, आपको मैं बताता रहूँगा। दूसरा नाम है motherson sumi, बहुत जल्दी होने वाला है। उनका जो बिजनेस है, जो वायरिंग हार्नेस का जो बिजनेस है वो demerge होने वाला है। तो नई कंपनी जो रहेगी वो होगा motherson sumi वायरिंग करके। अगर आपके पास motherson sumi का एक शेयर है तो मदरसन जो नई कंपनी है motherson sumi वायरिंग करके, उसका आपको एक शेयर मिलेगा। और एक और कंपनी है संवर्धना मदरसन, तो वो इस कंपनी के साथ इंटीग्रेट हो जाएगी या मर्ज हो जाएगी। तो 17 जनवरी ही रिकॉर्ड डेट है, तो ये चीज तो जनवरी में ही होने वाली है। जब motherson sumi की बात कर रहे हैं, demerger जनवरी में ही होने वाला है motherson sumi और जो उनका वायरिंग बिजनेस है motherson sumi वायरिंग वाला बिजनेस। तीसरा नाम है पिरामल एंटरप्राइज। कुछ महीनों पहले इस पर स्टॉक ने भी बहुत अच्छा रनअप दिखाया था। अब जब आप पिरामल की बात कर रहे हैं तो उनके दो मेन बिजनेस सब हो गए हैं। एक तो फाइनेंशियल सर्विस वाला बिजनेस है, अब डीएचएफएल को भी उन्होंने एक्वायर कर लिया है और एनबीएफसी उनकी है, तो वो एक बिजनेस है। और दूसरा बिजनेस है उनका पिरामल फार्मा का बिजनेस है। तो वो ये दो है, दो बिजनेस है। अब दोनों बिजनेस अलग हो जाएँगे, फाइनेंशियल वाला जो बिजनेस है वो अलग हो जाएगा और पिरामल फार्मा का जो बिजनेस है वो अलग हो जाएगा। तो जो पिरामल इंटरप्राइज जो रहेगा फ्यूचर में, वो सिर्फ वो हाउसिंग फाइनेंस का या फिर जो जो डीएचएफएल का जो बिजनेस है, पिरामल फिन इन्वेस्ट है, एनबीएफसी वाला जो बिजनेस है, वो पिरामल इंटरप्राइज के नाम से रहेगा। और जो दूसरी एंटिटी होगी वो होगी पिरामल फार्मा करके, वो पूरा फार्मा का काम वो देखेगी। अगर आपके पास पिरामल इंटरप्राइज का अगर एक शेयर है तो यहां पर आपको चार शेयर आपको जो नई कंपनी है पिरामल फार्मा की, तो उसको उस हिसाब से आपको आ, मिलेंगे। तो एक चीज देख सकते, ये देखिए, share holders of Piramal Enterprise will get four share of Piramal Pharma for every one share of Piramal Enterprise. चौथा नाम है, जब हम बात कर रहे हैं जीएमआर इंफ्रा का demerger. जीएमआर इंफ्रा ये तो बहुत ही रिसेंट में होने वाला है, 11 जनवरी को हो रहा है demerger. उनका एक बिजनेस है एयरपोर्ट का, मैंने डिटेल वीडियो भी बनाया हुआ था, आप उसको चेक कर सकते हैं। एयरपोर्ट का बिजनेस है और जो दूसरा बिजनेस है उनका इंफ्रा का, पावर का जो बिजनेस है, तो एयरपोर्ट और नॉन एयरपोर्ट जो बिजनेस है वो बिल्कुल अलग हो जाएंगे। आप देखिए, अभी आप जीएमआर इंफ्रा में देखेंगे तो एयरपोर्ट है, नॉन एयरपोर्ट है, तो नॉन एयरपोर्ट का जो बिजनेस है वो नई कंपनी रहेगी GMR power and urban infra करके। तो ये एक चीज है, ये बहुत जल्दी होने वाला है, इनफैक्ट ये भी जनवरी में होने वाला है। तो जनवरी की मैं बात करूं तो motherson sumi और, और जो हमने ये जीएमआर है, ये दोनों तो बिल्कुल demerge हो रहे हैं और ये जनवरी में ही हो जाएगा दोस्तों। तो demerger की और भी बहुत सारी स्टोरीज हैं, कुछ कुछ डेटा आ रहे हैं, उन पर भी मैं रिसर्च कर रहा हूं, आपको मैं बताता रहूंगा। देखिए, value unlock होगा, स्पेशल अपॉर्चुनिटी रहेगी, ये तो फ्यूचर में पता चलेगा। बट ये सब चीज जो होती है यहाँ पर जरूर एक तरीके से इंटरेस्ट जरूर होता है इन्वेस्टर्स का। तो जीएमआर वाला वीडियो तो आप मेरा पुराना वाला देख सकते हैं, जहां पर मैंने रिस्क के बारे में बात किया है। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो में आपको वैल्यू मिली होगी। चार नाम लिए हैं, भविष्य में भी और बहुत सारे नाम मैं लेकर आने वाला हूं, स्पेशल सिचुएशन या फिर वैल्यू, वैल्यू अनलॉकिंग वाला नाम। दोस्तों धन्यवाद आपके टाइम के लिए, आपके समय के लिए। Thank you very much.